Welcome to our one day exam classes. देखिए, इस समय आपके यूपी police constable के पेपर चल रहे हैं और कड़ी सुरक्षा के बीच में आपके पेपर हो रहे हैं। इस तरह की सुरक्षा रहेगी तो जो योग्य होगा वही नौकरी पाएगा, अयोग्य को किसी प्रकार से नौकरी नहीं मिलनी चाहिए। मेरिट में आने वालों को नौकरी मिले तो जो लोग ठगी कर रहे हैं पेपर आउट कराने के नाम पर, उनके ऊपर कार्रवाइयाँ भी हो रही हैं। देखिए, आज की डेट पर चौबीस आठ दो हज़ार चौबीस को आपका पेपर भी था और शाम के बीस बजे मतलब आठ बजे तक जो है जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, वाराणसी से हैं, देवरिया से, वाराणसी से एक लोगों को और देवरिया से दो लोगों को, कैंट कोतवाली चौबीस तारीख को यहाँ पर नाम पता पूरा दे दिया गया है, किस कारण से इनकी गिरफ्तारी हुई है, इस सबको लेकर के यहाँ पर डिटेल में चर्चा की गई है और स्टूडेंट को सतर्क भी किया गया है। इसके बाद एक और नोटिस आपको दिखाया जाएगा जिसमें स्टूडेंट को सतर्क किया गया है कि इस प्रकार के टेलीग्राम ग्रुप या फिर व्हाट्सएप ग्रुप से बचना है आपको, उसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। एक और नोटिस जारी की गई है, सबसे पहले इसको देख लेते हैं, इसमें क्या लिखा गया है। हंस रंजन कुमार है नाम अभियुक्त का और यहाँ पर खगड़िया बिहार के हैं और दूसरे में दो लोग जो हैं इसमें विनय कुमार भोजपुर बिहार और राकेश यादव बलिया के हैं। इसके ऊपर देखिए आरोप क्या लगा हुआ है, आरक्षी भर्ती परीक्षा को प्रश्नपत्र आउट कराने के नाम पर ठगी करने का आरोप लगाया गया है। इनके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। एक और नोटिस जारी किया गया है किस प्रकार से ठगी कर रहे थे। और दूसरा यहाँ पर देवरिया वाला जो यहाँ पर है विनय कुमार और राकेश यादव, ये क्या कर रहे थे कि राकेश यादव के स्थान पर विनय कुमार द्वारा परीक्षा में सम्मिलित हुए तो इनको पकड़ा गया। तो ये दोनों लोग जो, तीन लोग जो हैं आज की डेट पर इन पर कार्रवाई हुई है। अभियुक्तों की कुल संख्या जो है तीन है। तो ये डिटेल में आपको बताया भी गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि डाटा भी रिलीज किया जा रहा है ताकि किसी प्रकार का कोई भ्रम न रहे। एक और नोटिस आई है, उसकी ओर हम लोग चलते हैं। उसमें विस्तार से आपको बताया गया कैसे आपको इन सभी अफवाहों से बचना है और ठगी से बचना है। अब देखिए ये बड़ा सा नोटिस आया है, इसमें आपको समझना है कैसे आपको इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। जो ऊपर के पहला नंबर आरोपी था हंस रंजन कुमार, किस तरह से ये रैकेट पूरा चला रहा था उसके बारे में पूरा एक बड़ा सा नोटिस जारी किया गया है। इसमें लिखा भी गया है कि प्रश्नपत्र आउट कराने के नाम पर ठगी कर रहा था, मतलब प्रश्नपत्र इसके पास है भी नहीं और लोगों से पैसा ले लेता है और किस प्रकार से ले रहा है वो नीचे लिखा गया है। उनसे आपको सतर्क रहना है और अपने एग्जाम की तैयारी को बेहतर करना है, इन सब सूचनाओं को देखते जाना है और बस अपनी तैयारी पर आपको लगे रहना है। तो वाराणसी से गिरफ्तार किया गया है। हंस रंजन कुमार जो है वो पुत्र यहाँ पर दिया गया है, खगड़िया का, बिहार का है, ये सब आप देख सकते हैं। इसके पास जो सामान मिले हैं उसमें एक मोबाइल फ़ोन, दो डेबिट कार्ड मिले हैं, इस प्रकार से पासपोर्ट, पैन कार्ड मिले हुए हैं। गिरफ्तारी का स्थान दिया गया है चौबीस तारीख, मतलब आज की डेट में इन्हें पकड़ा गया है एसटीएफ के द्वारा, उत्तर प्रदेश के द्वारा। तो परीक्षा की शुचिता पारदर्शिता भंग करने के प्रयास में गिरोहों के विरुद्ध अधिसूचना के तहत ये कार्रवाई की गई है। इसमें यहाँ पर लिखा गया वाराणसी में शिकायत प्राप्त हुई। व्हाट्सएप पर एक ग्रुप बना करके ग्रुप से जुड़े लोगों पर जो महिला अभ्यर्थी हैं उनसे ये पाँच सौ रुपये ले रहा था ग्रुप में जुड़ने के लिए, ताकि इसके पास पेपर है और उस पेपर को लेने के लिए अगर आपको ग्रुप से जुड़ना है तो पाँच सौ रुपये आप दीजिए। और पुरुष अभ्यर्थियों को एक हज़ार रुपये देने थे, जो कि यूपीआई फ़ोन नंबर के माध्यम से ये क्यूआर कोड भी उपलब्ध करा रहा था।
और कह रहा था कि उक्त व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े अभ्यर्थियों को परीक्षा से पूर्व प्रश्न पत्र उपलब्ध कराने का आश्वासन देकर पैसे की मांग की जा रही थी। हम नीचे देखिए लिखा गया है, उपरोक्त प्रकरण में निरीक्षक पुनीत परिहार जो कि नेतृत्व कर रहे हैं टीम का, एसटीएफ का, उन्होंने इस ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई की है, जो कि एडमिन का मोबाइल नंबर भी यहाँ पर लिखा गया है। लास्ट के अंक छुपा दिए गए हैं, बाकी यहाँ नंबर अगर आप किसी प्रकार से इन प्रकार ग्रुप में है तो छोड़ दीजिए ताकि आपके ऊपर कोई भी आँच ना आ सके। इसके ग्रुप एडमिन ने अपना नाम जो है इंस्पेक्टर हंसराज ग्रुप रखा है ताकि लोग ये समझें कि ये पेपर जो है आउट करा रहा है सिस्टम के अंदर के लोग ही। तो ग्रुप का नाम भी इंस्पेक्टर हंसराज ग्रुप रखा गया है इस प्रकार से, ताकि लोगों को विश्वास बढ़े और लोग पैसा दें पाँच सौ हज़ार रुपये। एडमिन के संबंध में गहन छानबीन की गई तो हंस कुमार उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी परीक्षा के नाम पर ठगी कर रहा था और वाराणसी से इसका मिलना जुलना भी है लोगों के साथ में, और चर्च के पास आने वाला है यथाशीघ्रता से तो पकड़ा जा सकता है, इस प्रकार की सूचना मिली थी तो उन्होंने इसकी बरामदगी की है। तो मेन रैकेट यही चला रहा था और इसमें टेलीग्राम ग्रुप की भी चर्चा की गई है, यहाँ पर देख सकते हैं। अभियुक्त से पूछताछ की गई तो व्हाट्सअप नंबर तो ये दिया गया है, इससे ग्रुप बनाया है, ग्रुप ने एडमिन में इंस्पेक्टर हंसराज अंकित किया हुआ है। धारक के बारे में पता चला, ज्ञात हुआ है कि मोबाइल नंबर मनीष कुमार पुत्र राजा राम राम निवासी, मतलब ये मोबाइल नंबर जो है इनके नाम से रजिस्टर किया गया, मोबाइल नंबर भी जो लगाया था इसके नाम पर नहीं था। तो इस प्रकार से ये सूचना देखिए पुलिस के पास आई है, जिसका विस्तृत तरह से पुलिस ने इसको सबके सामने दिखा भी दिया है कि आप लोग भी देखिए, मतलब कि ऐसी चीज़ें काफ़ी छुपा लेती हैं पुलिसें, लेकिन अब की बार पूरी तरह से निष्पक्ष होकर पूरा प्रेस नोट जारी किया जा रहा है। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से ये पूरा पैसा वैसा जमा करा रहा था। अलग अलग इसके पास 80 व्हाट्सएप ग्रुप थे, यहाँ पर देखिए 80 व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप के चैनल भी बने थे, जिसमें पैंतीस हज़ार लोग तक जुड़ गए थे। बताइए पैंतीस हज़ार लोग अगर एक एक हज़ार भी देंगे तो जोड़ सकते हैं कितने लाख करोड़ का इसके पास फ़ायदा हो रहा है, बिना पेपर इसके पास हुए पेपर को ये बेच रहा था। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न पत्र जिसको चाहिए वो यूपीआई अथवा क्यूआर कोड के माध्यम से पुरुष सौ रुपये और पाँच सौ रुपये भेजकर ग्रुप का सदस्य बन सकता है। पेपर भी नहीं दे रहा, सदस्य बनने के लिए आपको, मतलब कि पहले आप सदस्य बनिए और उसके बाद आपको पेपर मिलेगा कि नहीं, आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि नंबर भी इसके नाम पर नहीं था। परीक्षा से एक दिन पूर्व आपको प्रश्न पत्र उपलब्ध कराया जाएगा, ऐसा वादा ये आपसे कर रहा है। इसके उपरांत संदेश के साथ अपना क्यूआर कोड सभी संबंधित ग्रुप में भेज दिया जाता था। तो इस प्रकार से पूरी सूचना है। अगर आप और पढ़ना चाहते हैं तो इस प्रकार से आप पढ़ सकते हैं। ग्रुप का सदस्य बनते थे, प्रश्न पत्र ना प्राप्त होने पर जब अपना पैसा मांगते थे तो उसके द्वारा टाल मटोल कर दिया जाता था और लोगों को भी लगता था एक हज़ार चले गए तो हम लोग फंस गए या फिर हमारा घाटा हो गया, चलिए छोड़ दीजिए, नहीं मिला तो नहीं मिला, उसके पास ही पेपर नहीं आया। तो इस प्रकार से पाँच सौ हज़ार रुपये को लोग नहीं सोचते थे, लेकिन ऐसा अगर पैंतीस हज़ार लोग के साथ हो रहा है तो एक बहुत बड़ा स्कैम ये कर रहा था।
इसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस ने आरक्षी पद के लिए अगस्त 2024 में परीक्षा लेनी थी। इसके लिए अब की बार पूरा सिस्टम लगाया गया है कि सब कोई जिम्मेदार होगा, एक एक कड़ी पूरी जोड़ी जाएगी कहाँ से पेपर लीक हुआ है। तो इस दौरान जो है हज़ारों अभ्यर्थियों ने लगभग 20 लाख रुपए तक के प्रश्न पत्र उपलब्ध कराए जाने के नाम पर लिया जा चुका था इस ग्रुप के द्वारा, ठीक है। तो इसी क्रम में आज 24 आठ 2024 को वाराणसी में इसको पकड़ा गया है। तो एक गिरोह का पर्दाफाश हुआ, उसके साथ में दो लोग और थे जिनका एक के स्थान पर एक पेपर दे रहा था, तो उनको भी पकड़ा गया है। उनके बारे में मुझे लगता है इसी प्रकार से डिटेल से भी पूरी तरह से जानकारी आएगी। अभी पहला जो आयोग जो गुनहगार था वो पकड़ा गया है। तो इस प्रकार से पूरी की पूरी यहाँ पर देखिए सूची बना करके डाल दी गई है। तो आप लोग पढ़िए और सतर्क रहिए इस प्रकार के ग्रुप से, क्योंकि पाँच सौ हज़ार रुपये आपको लगता है कि कम होगा या पेपर ही नहीं है उसके पास, तो आप किस चीज़ के लिए दे रहे हैं। अगर आप पा भी जाते हैं तो कहीं ना कहीं अगर किसी प्रकार से पेपर कैंसिल होता है तो उस पर आपको कार्रवाई भी होगी। और नया अभी आपने देखा अध्यादेश भी पास किया गया है जिसमें उम्र कैद तक और आपकी नौकरी, आप कभी जीवन में नौकरी नहीं पा सकते। तो इन सब चीज़ों से आपको बचना है। बस आपको एक काम करना है, पढ़ते रहना है। जो आपको पेपर कराए जा रहे हैं तेईस तारीख के, उसी प्रकार से तेईस चौबीस का मिलता जुलता ही पेपर हर शिफ्ट में आ रहा है, तो आपको उसके आसपास इर्द गिर्द ही के क्वेश्चन ही तैयार करके चलने हैं। इन सब चीज़ों से आपको कोई भी दिक्कत नहीं लेनी है, ये सब चीज़ें होती रहेंगी। अभी तेईस तारीख, चौबीस, पच्चीस और तीस, इकतीस का पेपर है, तो बहुत ढेर सारे लोग पकड़े जाएंगे। बस आपको तैयारी पर ध्यान रखना है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।